दीवाली के नास्ते के लिए हम कुछ ले कुछ बनाते हैं। जैसे पमा चीवडा, मक्कऐ चीवडा, सब कुछ बनाते हैं। लेकिन चकली के बिना नास्ता हो दूरा है तो यहां पर मैं आज आपको चकली बनाना सिखाऊंगी बहुत ही अच्छा और टेश्टी बनता है एकदम बार से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेगा कैसे वह में दिखाऊंगी इसमें में नौता आटा को बाफ हूंगी कि न बहुत ही अच्छी बनी है तो आप मेरा विडियो स्किप्स किये वह देखना यंप में इससारी ढंक करना पूरा के सारी बदाऊंगी यहां मेसरमेंट एक कप हम चाबल काटा लेंगि उसके साथ मैं आधा कप गयों काटा ले लूँगी यह इसका मेजरमेंट है अगर इस मेजरमेंट में बनाया तो आपका बहुत अच्छा बनेगा एक स्पून मैंने वाइट टिल लिया है उसके बाद इसके अंदर में एक स्पून मिर्ची की पेस्ट ले लूँगी उसके बाद नमक टीस किसे डाल दूँगी और एक से डेट स्पून जोल डालेंगे ना तो मैं इसमें बटर डाला है ना तो कुछ ऐसा डाला है फिर भी ये बहुत अच्छा बनेगा थोड़ी से में लोगी ताकर थोड़ी सी यलो बनेगी और बहुत इच्छी बनेगी इसको में निक्स कर देंग सतरे के गिए यहां पर अपर हम बहुत संत वाला भी नहिंए बहुत नरब वाला नहीं एसा मध रेडी रेड़ी करें तो देरे-देरे करके है पाणी एड़ करते जाएंगे और एक आट बहुत यह से मिक्स करते देंगे फ्रेंड्स एक्दम सिंपल तरीका है अगर आप कई चकली बहुत ही बढ़िया और टेश्टि बनेगी मारकेत में जो ले के आतें उससे भी बहुत ही अच्छा और टेश्टी बनेगा तो मैंने आठा एकदम बढ़िया से ready कर दिया है इसको अच्छे सेब मुसल देंगे तक ही हमको ready कर देना है तो मैंने ready कर दिया है कैसा बनाया है वह आटा में ready कर के दिखाती हूँ आपको तो यहां पर उंगली डालेंगे तो तुरंती इसको प्रेस होगी तो वैसा ही कर देंगे तो यहां पर मैं आटा ले लूँगी और इसके अंदर हम डाल देंगे तो इकदम बढ़िया से इसको मिक्स करके ही डाल देंगे तो जितना जरूरत हो उतना हम इसके अंदर डाल देंगे तो थोड़ा सा और में डालोंगी और उसके बाद इसके अंदर हम उपर प्लन रहेगी तो इसको ढखकन बन करके हम अच्छे से चकली बनाएंगे तो फ्रेंट्स एकदम इजी और एकदम टेस्टी अगर आपको बनाना है तो वैसे बनाऊगे तो बहुत अच्छा बनता है और दीवाली के नास्ते में अगर आपने यह चकली नहीं बनाई तो हमारी दीवाली की नास्ता अधूरा रहता है तो मैंने इसलिए चकली बनाई है अभी प्लेट के उपर में थोड़ा सा ओयल लगा दूँगी ताके आटा अगर दीला हो तो चिपके भी नहीं तो यह प्रोसेस जरूर से करना इसके बाद मैं संचा की मदद से उसके उपर से गुमा सब्सक्राइब करना यह चीए जाता है अगर आगंоО्च पर ळालना यह तो भी डाल सकते हो लेकिन ऐसे बनाओगे तो बहुत अच्छे से और अच्छे से बन जाएगी तो मैंने सारे चक्लिया इसे रेडी कर दिये इस fabrics लिगा के लिए तो यहां पे सारे मैंने तरीका और आप गरम हो गया है उसके बाद इसके अंदर हम चकली डाल देंगे एक-एक करके तो यहाँ पे मैं आद की मदद से डाल रहे हूं लेकिन आप द्यान से करना या तो आप तभी था या तो चमच की मदद से इसको डाल सकते हो लेकिन मेरे को प्रैक्टिस है तो मैंने एसे ढाल इसको फड़ासा पकाएंगे तो मिडियूं फ्लेम के नाने के छोड़ेंगे तो एक करने के लिए तो वैसे ही करके हम सारी चकलिया बना देंगे अगर आप मेरी चैनल पर नहे हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना बेल आइकन को क्लिक करना ताके नए वीडियो की नोटिफिकेसन आपके पास आती रहेगी और हाँ मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कॉमेंट करना और फ्रेंट के सब्सक्राइब कर देना ऐसा ही नए नए वीडियो में लेके आऊंगी आपके पास तो दिवाली का नास्ता है तो मैं ऐसे ही बना के लेके आऊंगी कुछ यूनिक भी लाओंगी तो आप मेरे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना और बेल आइकोन को क्लिक करना ताके तुरंती नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी तो ऐसे ही नया वीडियो देखना है ताक सब्सक्राइब करके ही जाना और हाँ वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके ही जाना तो मैंने सारी चकलिया रेडि कर दिये अभी इसको मैं सव कर दूँगी तो पहले मैं दिखाऊंगी आपको तो ये एकदम बढ़िया से एकदम क्रिस्पी और सॉफ्ट वाली बनी है मैंने तुरंती हाथ में तोड़ी तो तुरंती तूट गई ऐसी चकली रेडि हो गई है तो फ्रेंड्स है ना एकदम यूनिक तरीके से मैंने बनाया है नो कोई जंजट है फीड भी सिंपल तरीके से आप ये नास्ता बना सकते हो तो एकदम सिंपल तरीका है और आप ये फटाक से बना सकते हो लुकवाइस यम्मी तेश्टी ऐसे हमारे चकली रेडि हो गई है दिवाली के टाइम है और आपको नास्ता बनाना है कुछ नया बनाना है तो आप ये बना सकते हो बहुत ही कम इंडिडेंस लगता है बहुत ही कम मेनत लगती है फिर भी ये एकदम टेश्टी बन जाता है नास्ता थेंक्यू फॉर वाचिंग बाई बाई टेक केर